जिनेंद्र दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इस जैन स्थान से इतनी धन संपत्ति लूटी गई थी जो कि 1500 ऊँटों पर रखने के बाद भी बच गई, जिन्हें आक्रमणकारी लेकर भी नहीं जा सके। एक अति प्राचीन राज्य के अतिशयकारी मंदिर की है, जहां का वैभव का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि यहां आज तक जैन मूर्तियां प्राप्त होती रहती हैं। लगभग 1100 वर्ष पूर्व इन जैन प्रतिमाओं को आक्रमणकारियों से बचाने के लिए गहरे कुओं खड्डों में छिपा दिया गया था। कहते हैं इस स्थान से इतनी धन संपत्ति लूटी गई थी जो कि 1500 ऊँटों पर रखने के बाद भी बच गई थी, जिन्हें आक्रमणकारी लेकर भी नहीं जा सके। आइए और जानते हैं उत्तर प्रदेश फिरोजाबाद जिले के चंद्रवाण नगर के बारे में। चंद्रवाण प्राचीन जैन मंदिर फिरोजाबाद से 4 मील दूर दक्षिण में यमुना नदी के बाएं किनारे पर आगरा जिले में अवस्थित है। यह एक ऐतिहासिक नगर रहा है। आज भी इसके चारों ओर मीलों तक खंडर दिखाई पड़ते हैं। यह एक जैन अतिशय क्षेत्र है तथा प्राचीन समय में जैन धर्म का मुख्य केंद्र भी रहा है। यह क्षेत्र फिरोजाबाद से 4 मील की दूरी पर है। केवल एक मंदिर ही अवस्थित है जो गांव के एक कोने में खड़ा है। निकट ही यमुना नदी बहती है। यहाँ चारों ओर खादर और खार बने हुए हैं। यहाँ बस्ती में कोई जैन घर नहीं है। मंदिर में 2-4 सेवक ही रहते हैं। यहाँ का प्रबंध फिरोजाबाद की दिगंबर जैन पंचायत करती है। यहाँ वर्ष में कुछ गिने चुने जैन भक्त ही आते हैं, अन्यथा तो यह नितांत उपेक्षित पड़ा हुआ है। कुछ वर्षों पहले मंदिर की स्थिति काफ़ी दयनीय थी। हालांकि भक्तों के प्रयासों से निरंतर बदलाव होता रहा है। यहाँ हर वर्ष 2 अक्टूबर को वार्षिक मेला लगता है। यहाँ अब तक 50 पंचकल्याणक प्रतिष्ठा की जा चुकी है। विक्रम संवत 1042 में यहाँ का शासक चंद्रपाल नामक दिगंबर जैन पल्लीवाल राजा था। कहते हैं उस राजा के नाम पर ही इस स्थान का नाम चंद्रवाण या चंद्रवार या चंदावर पड़ गया। इससे पहले इस स्थान का नाम आसई खेड़ा था। इस नरेश ने अपने जीवन में कई प्रतिष्ठा कराई। विक्रम संवत 1053 में इसने 1 फुट आवागाहन की भगवान चंद प्रभु की स्फटिक मणि की पद्मासन प्रतिमा की प्रतिष्ठा कराई। इस राजा के मंत्री का नाम राम सिंह हारुल था, जो लंबक चुक था। इसने भी विक्रम संवत 1053 से 1056 में कई प्रतिष्ठाएं कराई थी। इसके द्वारा प्रतिष्ठित कतिपय प्रतिमा चंद्रवाण के जैन मंदिर में अब भी विद्यमान है। ऐसे भी उल्लेख प्राप्त होते हैं कि चंदावर में 51 प्रतिष्ठाएं हुई थीं। इस वेदी के अतिरिक्त दाएं और बाएं दलान में तथा 2 वेदियां मुख्य वेदी के पीछे दीवार में बनी हुई हैं। बाईं ओर के दलान की वेदी में बलुआ भूरे पाषाण की एक पद्मासन प्रतिमा विराजमान है। आवागाहन 3 फुट है। सिंहासन पीठ पर सामने 2 सिंह बने हैं। सिर के ऊपर पाषाण का छत्र सुशोभित है। चिन्ह और लेख अस्पष्ट हैं।
मुख्य वेदी के पृष्ठभाग में स्थित बाईं वेदी में बलुआ भूरे पाषाण की ढाई फुट की ऊंची पद्मासन प्रतिमा है। नीचे सिंहासन फलक पर दो सिंहों के साथ बीच वृषभ का चिन्ह है, जिससे स्पष्ट है कि यह आदिनाथ तीर्थंकर की प्रतिमा है। दोनों ओर चमरवाहक इंद्र हैं। सिर के ऊपर छत और पुष्प वर्षिणी देवियां अंकित हैं। आज भी चंदवाड़ क्षेत्र में जैन भगवान की मूर्तियां खुदाई में निकलती हैं, जिन्हें चंदवाड़ जैन मंदिर के अंदर रखवा दिया जाता है। जैन मंदिर में अभी भी तमाम खंडित मूर्तियां भी सुरक्षित रखी हुई हैं। एक बार इस महान तीर्थ के दर्शन अवश्य करें। दोस्तों, इसी प्रकार की जानकारी लेते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।